इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। Naxdom 500 tablet अकेले या किसी अन्य दवा के साथ संयोजन में निर्धारित किया जा सकता है। इसे भोजन के साथ अथवा बिना लिया जा सकता है। खुराक और अवधि आपकी स्थिति की गंभीरता पर निर्भर करेगी और यह आपके लक्षणों में कितनी अच्छी तरह मदद करती है। इसे नियमित रूप से उपयोग करें और जब तक डॉक्टर आपको यह न कहे कि इसे बंद करना ठीक है, तब तक इसका उपयोग बंद न करें। दवा के उपयोग से कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे फ्लू जैसे लक्षण, अपच और मुंह में सूखापन। यदि आपको ऐसे किसी भी दुष्प्रभाव का अनुभव होता है जो दूर नहीं होता है या बदतर हो जाता है, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपका डॉक्टर लक्षणों को रोकने या कम करने के तरीके सुझाने में सक्षम हो सकता है। सामान्य तौर पर, आपको अपने लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए आवश्यक न्यूनतम मात्रा का उपयोग करने का प्रयास करना चाहिए। यदि आपको कोई अन्य बीमारी या विकार है तो दवा का उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। यह आपके द्वारा उपयोग की जा रही कुछ अन्य दवाओं को भी प्रभावित कर सकता है या उनसे प्रभावित हो सकता है, इसलिए अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं। इसका उपयोग उन रोगियों में सावधानी के साथ किया जाना चाहिए जो शराबी हैं या जिन्हें लीवर या किडनी की बीमारी है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टरों से परामर्श लेना चाहिए। Naxdom 500 tablet के लाभ। माइग्रेन की रोकथाम। Naxdom 500 tablet दर्द की अनुभूति के लिए जिम्मेदार रसायनों को रोकता है और माइग्रेन से संबंधित मतली उल्टी का कारण बनने वाले संकेतों को भी रोकता है। माइग्रेन के सिरदर्द की आवृत्ति को रोकने और कम करने से यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को पूरा करने और जीवन की बेहतर गुणवत्ता प्राप्त करने में मदद कर सकता है। Naxdom 500 tablet के साइड इफ़ेक्ट। अधिकांश दुष्प्रभावों के लिए किसी चिकित्सकीय देखभाल की आवश्यकता नहीं होती है और जैसे ही आपका शरीर दवा के साथ तालमेल बिठा लेता है, वे गायब हो जाते हैं। यदि वे बने रहते हैं या आप उनके बारे में चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से परामर्श लें। Naxdom 500 tablet के सामान्य साइड इफ़ेक्ट। फ्लू जैसे लक्षण, अपच, मुंह में सूखापन। Naxdom 500 tablet का उपयोग कैसे करें? इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Naxdom 500 tablet को खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक तय समय पर लिया जाए। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना न भूलें।